हेलो बच्चों, इस लेक्चर में हम आंकिक प्रश्नों को सॉल्व करेंगे। दसवीं क्लास वालों के लिए फिजिक्स है। चैप्टर का नाम है इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन। तो चलिए क्वेश्चन को पढ़ते हैं। यदि हंड्रेड फेरों वाली तार की एक कुंडली से गुजरने वाले चुंबकीय फ्लक्स में दो सेकंड में फिफ्टीन वेबर की वृद्धि होती है तो कुंडली में उत्पन्न इंड्यूस्ड विद्युत वाहक बल कितना होगा? तो देखिए यहाँ पे आपको फेरों की संख्या दिया गया है। मैंने यहाँ पे लिख दिया कुंडली में फेरों की संख्या एन बराबर हंड्रेड। उसके बाद आपको क्या दिया गया है, चुंबकीय फ्लक्स में दो सेकंड में आपको यहाँ पे समय अंतराल डेल्टा टी दिया गया है दो सेकंड। दो सेकंड में फिफ्टीन वेबर की वृद्धि हो जाती है, अर्थात आपको क्या दिया गया है, चुंबकीय फ्लक्स में डिफरेंस डेल्टा फाई। तो यहाँ पे आपको निकालना क्या है, phi two minus phi one. आपको यहाँ पे फाई वन पता है कितना है, फिफ्टीन वेबर की वृद्धि होती है, लेकिन अंतिम फ्लक्स क्या है, जीरो है। तो हम जीरो से माइनस फिफ्टीन को सब्सट्रैक्ट करेंगे तो यहाँ पे कितना आ जाएगा, माइनस का फिफ्टीन वेबर। देखिए यहाँ पे आपको फिफ्टीन वेबर की वृद्धि होती है तो कुंडली में उत्पन्न इंड्यूस्ड विद्युत वाहक बल की गणना कीजिए। आपको यहाँ पे चुंबकीय फ्लक्स में difference delta phi is equal to होता है सूत्र phi two minus phi one. ये आपको फाई वन दिया गया है तो आपको यहाँ पे डेल्टा फाई की आवश्यकता है, इसलिए आप यहाँ पे फाई टू से फाई वन सब्सट्रैक्ट करेंगे। तो फाई टू क्या लिया जाएगा, जीरो लिया जाएगा, और फाई वन आपको फिफ्टीन दिया गया है, तो zero minus fifteen is equal to कितना आ गया, माइनस का फिफ्टीन। और मात्रक क्या होता है चुंबकीय फ्लक्स का, वेबर। आपको निकालना क्या है, विद्युत वाहक बल यहाँ पे आपको निकालना है कुंडली में। तो बताइए इसका फार्मूला क्या होता है, is equal to क्या होता है, माइनस का N delta phi by delta T. आपको यहाँ पे ई निकालना है, आपको एन भी पता है, अगर फेरों की संख्या ना दिया गया हो तो क्या लेते हैं, वन लेते हैं, लेकिन आपको यहाँ पे दिया गया हंड्रेड। डेल्टा फाई आपको कितना पता है, माइनस का फिफ्टीन, और डेल्टा टी कितना है, टू सेकेंड। तो चलिए यहाँ पे वैल्यू रखते हैं और इसका आंसर ज्ञात करते हैं। तो यहाँ से is equal to क्या हो जाएगा बताइए, माइनस एन के स्थान पे क्या रखेंगे, हंड्रेड, इंटू में डेल्टा फाई के स्थान पे यहाँ पे क्या निकला है, माइनस का फिफ्टीन, तो यहाँ पे रखेंगे माइनस का फिफ्टीन अपॉन में डेल्टा टी का वैल्यू कितना है, टू सेकेंड है। अब देखिए बच्चों, इस माइनस से इस माइनस को क्या हो जाएगा, प्लस हो जाएगा, क्योंकि माइनस का मल्टीप्लिकेशन माइनस के साथ करने पे क्या होता है, प्लस होता है। तो is equal to क्या आ जाएगा, हंड्रेड इंटू में फिफ्टीन अपॉन में टू। अब देखिए इसको हम टू से डिवाइड करेंगे हंड्रेड को, तो टू फाइव जा टेन और वन जीरो यहाँ पे लिख लिया जाएगा। अब देखिए इसका मल्टीप्लाई होगा फिफ्टी का मल्टीप्लाई किसके साथ होगा, फिफ्टीन का।
तो यहाँ पे लिखेंगे फिफ्टी इंटू में फिफ्टीन, तो कितना आ गया बच्चों, seven hundred fifty is equal to seven hundred fifty, और मात्रक क्या हो जाएगा, बोल्ट हो जाएगा। तो आपका यहाँ पे इज इक्वल टू कितना निकल गया है, सात सौ पचास बोल्ट। सॉरी मैंने यहाँ पे बोल्ट लिख दिया है, बोल्ट। तो चलिए दूसरे क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। आशा करते हैं क्वेश्चन आपको अच्छे समझ में आ गया होगा। तो आज का हमारा दूसरा क्वेश्चन क्या है, देखिए क्वेश्चन को पढ़िए। किसी क्षण एक कुंडली के साथ इतना वेबर का चुंबकीय फ्लक्स संबंध है, 0.2 सेकंड के पश्चात यह बदलकर इतना वेबर हो जाता है। कुंडली में कितना विद्युत वाहक बल प्रेरित होगा, आपको यहाँ पे यह बताना है। तो चलिए इसको सॉल्व करते हैं। आपको समय अंतराल यहाँ पे क्या दिया गया है, डेल्टा टी 0.2 सेकेंड। चुंबकीय फ्लक्स आपको फाइव वन पता है, 8.0 इंटू टेन की पावर माइनस फोर वेबर, और फाइव टू कितना दिया गया है, 4.0 इंटू टेन की पावर माइनस फोर वेबर। तो कुंडली में कितना विद्युत वाहक बल प्रेरित होगा, तो देखिए मैंने यहाँ पे लिखा है चुंबकीय फ्लक्स में परिवर्तन delta phi equal to phi two minus phi one. तो delta phi equal to phi two का वैल्यू कितना है, 4.0 इंटू टेन की पावर माइनस फोर, लगाएंगे minus eight point zero into ten की पावर माइनस फोर। चलिए इसको सब्सट्रैक्ट करते हैं। तो देखिए सबसे पहले हम टेन की पावर माइनस फोर को यहाँ पे क्या लेंगे, कॉमन लेंगे, तो आ जाएगा four point zero minus eight point zero into ten की पावर माइनस फोर। या डेल्टा फाइव इक्वल टू क्या आ जाएगा, माइनस का four point zero into ten की पावर माइनस फोर, क्योंकि चुंबकीय फ्लक्स है, मात्रक क्या हो जाएगा बच्चों, weber. Delta phi equal to क्या निकल गया, minus four point zero into ten की पावर माइनस फोर वेबर। आपको निकालना क्या है, कुंडली में कितना विद्युत वाहक बल प्रेरित होगा। तो फार्मूला क्या हो जाएगा, E equal to minus N delta phi by delta T. मैंने इसके पहले यह फार्मूला आपको बता दिया है। ई इक्वल टू क्या होता है, माइनस का N delta phi by delta T, और जहां ई क्या है, कुंडली में उत्पन्न विद्युत वाहक बल। तो ई इक्वल टू यहाँ पे क्या हो जाएगा, माइनस एन के स्थान पे कुछ नहीं है तो यहाँ पे रखेंगे वन, डेल्टा फाई का वैल्यू कितना निकला है, माइनस का four point zero into ten की पावर माइनस फोर अपान में डेल्टा टी आपको कितना मालूम है, जीरो पॉइंट टू सेकंड। अब देखिए माइनस से माइनस कैंसिल हो गया, अर्थात पॉजिटिव में बदल गया। अब देखिए फोर पॉइंट जीरो है, ये जीरो पॉइंट टू है, तो इस पॉइंट से इस पॉइंट को हम हटा देंगे क्योंकि पॉइंट के बगल एक अंक है, यहाँ भी एक अंक है। तो इज इक्वल टू क्या हो जाएगा, फोर जीरो इंटू टेन की पावर माइनस फोर अपान में क्या हो गया, टू हो गया। अब इसको टू से हम डिवाइड करेंगे तो इज इक्वल टू क्या आ जाएगा, ट्वेंटी इंटू टेन की पावर माइनस फोर, मात्रा क्या हो जाएगा, वोल्ट। तो बच्चों यहाँ पे ई का वैल्यू निकल गया है। तो इस लेक्चर को यहाँ पे समाप्त करेंगे। आने वाली नेक्स्ट वीडियो हम अगले क्वेश्चन से स्टार्ट करेंगे। Thanks for watching this video, have a great day.